तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे M and A in banks, यानी कि mergers and acquisition in the banks. तो बैंकिंग सेक्टर में दो बैंक मर्ज कैसे होते हैं या एक बैंक दूसरे बैंक को अक्वायर कैसे करता है, चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो बैंकिंग इंडस्ट्री यानी कि बैंकिंग सेक्टर की कुछ टर्मिनोलॉजीज सीख लेते हैं। सबसे पहली टर्मिनोलॉजी आपके सामने आ रही है एनपीए। एनपीए का फुल फॉर्म होता है non performing asset of bank. तो एनपीए क्या है? एनपीए एक एसेट है। किसका एसेट है? तो बैंक का एसेट है। तो अगर आप बैंक की बैलेंस शीट उठा के देखोगे तो उसमें कुछ एसेट्स होंगे, कुछ लाइबिलिटीज़ होंगे। एसेट्स क्या क्या होते हैं? तो बैंक का जो मेन एसेट होता है वो होता है लोन और advance given by the bank. मतलब बैंक जो लोन लोगों को देता है वो उसका सबसे बड़ा एसेट होता है। अगर वो लोन यानी कि वो एसेट परफॉर्म कर रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट और principal to the bank by the customer हो रहा है। यानी कि वो एसेट परफॉर्म करने का मतलब ये निकलेगा कि वो जो बंदा है जिसको बैंक ने लोन दिया, वो बंदा टाइमली इंटरेस्ट भी पे कर रहा है और प्रिंसिपल अमाउंट भी रीपे कर रहा है। ठीक है, तो अगर ये चीज़ नॉन परफॉर्मिंग हो जाए तो उसका मतलब होगा non payment of the interest और principal amount for more than 90 days from the due date. तो जब भी आप बैंक से लोन लेते हैं वहाँ पर ड्यू डेट्स रहती हैं जिस दिन आपको इंटरेस्ट या प्रिंसिपल रीपे करना होता है। तो अगर कोई आदमी ड्यू डेट के 90 डेज़ तक यानी कि लगभग तीन महीने तक इंटरेस्ट का पेमेंट या प्रिंसिपल का रीपेमेंट नहीं करता तो वो जो एसेट होता है जो बैंक की बुक्स में दिख रहा है वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाता है। यानी कि वो एसेट परफॉर्म नहीं कर रहा, यानी कि वो बंदा लोन का जो रीपेमेंट है which is the principal amount, या तो वो रीपे नहीं कर रहा या तो इंटरेस्ट पेमेंट नहीं कर रहा। तो दैट इज़ योर एनपीए। तो एक परसेंटेज होता है ग्रॉस एनपीए परसेंटेज, उसका फॉर्मूला होता है gross NPA divided by gross advances और loan given by the bank into hundred. ये जो परसेंटेज है ये लोअर द बेटर अच्छा होता है। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि लोअर द बेटर कैसे पता करें। तो सिंस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि न्यूमरेटर में एनपीए है और डिनोमिनेटर में एडवांस है यानी कि एसेट है, तो अगर न्यूमरेटर यानी कि एनपीए कम से कम होगा तो अच्छी बात होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि बैंक ने जितने लोगों को लोन दिया है उनसे अच्छा खासा पैसा बैंक को मिल रहा है। तो एनपीए अगर कम है यानी कि न्यूमरेटर कम है तो वो परसेंटेज कम आएगा, और अगर डिनोमिनेटर ज़्यादा है यानी कि बैंक ने बहुत सारे एडवांसेस दिए हुए हैं तो ये पॉसिबल है कि बहुत ही कम लोग डिफ़ॉल्ट करें। डिफ़ॉल्ट करें यानी कि एनपीए बन जाएं, यानी कि इंटरेस्ट पेमेंट ना करें या फिर प्रिंसिपल रीपेमेंट ना करें।
तो ग्रॉस एनपीए परसेंटेज अगर आपके सामने दो बैंक का मैं रख दूं तो आपको वो वाला चूज़ करना है जो कि लोअर है, यानी कि लोअर द बेटर, क्योंकि जिस बैंक का ग्रॉस एनपीए परसेंटेज कम होता है वो बैंक अच्छी होती है। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हर बैंक का जो लोन देने का प्रोसेस है वो डिफरेंट होता है, यानी कि लोन अप्रूवल प्रोसेस डिफरेंट होता है। अगर कोई बैंक जिसमें एनपीए कम है, यानी कि ग्रॉस एनपीए परसेंटेज कम है, इसका मतलब ये है कि बैंक बहुत ही दिमाग लगा के, बहुत ही सर फोड़ के, मतलब बहुत ज़्यादा ब्रेनस्टॉर्मिंग करके ही लोन देती है। और कोई दूसरी बैंक है जो ज़्यादा लोन डिसबर्समेंट प्रोसेस यानी कि लोन देने के प्रोसेस में दिमाग नहीं लगाती, थोड़ा बहुत चेकिंग किया और लोन दे दिया और कल को पता चला वो सामने वाला रीपे नहीं कर पा रहा है। तो वैसी बैंक अच्छी नहीं होती जहाँ पे लोन देने का जो प्रोसेस है वो ज़्यादा ब्रेनस्टॉर्म वाला ना हो, यानी कि वहाँ पर ज़्यादा डिटेल इन्वेस्टिगेशन ना करी हो। जहाँ पर डिटेल इन्वेस्टिगेशन होती है उस बैंक के चांसेस कम होते हैं कि उनका जो एनपीए है वो ज़्यादा बढ़े, उनके एनपीए कम रहते हैं। तो gross NPA percentage is lower the better. दूसरा एक वर्ड आता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। ये क्या होता है? ये होता है capital that should be adequate to face the losses when there is NPA and loan cannot be recovered, then asset is equal to loss और expense in the nature of bad debt. तो सिंस आपने अकाउंटेंसी पढ़ी हुई है, आपको पता होगा कि डेटर क्या होता है और बैड डेट क्या होता है। डेटर वो होता है जो मेरे से सामान ले जाता है और कल को मुझे उससे पैसा लेना होता है। अगर वो मुझे पैसा दे देता है तो कोई दिक्कत नहीं है, पैसा नहीं देता और मुझे लगता है कि मेरा पैसा डूब गया तो मैं बैड डेट्स एक्सपेंस बुक कर लेता हूँ और डेटर को कम कर लेता हूँ, यानी कि अपने एसेट को कम कर लेता हूँ और एक्सपेंस को बढ़ा देता हूँ। फिर ये बैड डेट्स जो है, यानी कि जो एक्सपेंस है, वो मेरे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चला जाता है टू द डेबिट साइड. तो Banks के साथ क्या होता है, Banks के लिए डेटर कौन होता है? Banks के लिए डेटर होते हैं जिन्होंने उनसे लोन लिया हुआ है, यानी बैंक ने लोन दिया हुआ है उनको। सिंस बैंक को उनसे पैसा लेना है तो बैंक की बुक्स में वो एसेट है, जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया while I was discussing NPA. तो सिंस बैंक की बुक्स में वो सामने वाले बंदे जिनको बैंक ने लोन दिया हुआ है, बैंक की बुक्स में वो एसेट दिख रहा है, अगर वो पैसा नहीं देता, मतलब वो पैसा नहीं चुका पाता और कहता है कि मैं नहीं दे पाऊँगा, तो बैंक के लिए वो अनरिकवरेबल हो जाएगा, यानी कि that amount can not be recovered. तब बैंक के लिए वो एसेट एसेट नहीं रहेगा, तो उस एसेट को बैंक को एक्सपेंस बुक करना पड़ेगा, यानी बैड डेट्स रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, जिससे कि बैंक के एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे और एसेट कम हो जाएंगे। फिर ये expenses profit and loss account में चले जाएंगे टू द डेबिट साइड. तो capital that should be adequate to face the losses का मतलब है बैंक को कितना कैपिटल मेंटेन करके चलना चाहिए as compare to their assets. ऐसा नहीं हो कि लॉस बहुत ज़्यादा हो जाए, यानी बहुत ज़्यादा एनपीए हो जाए और कल बैंक को बंद करना पड़े, यानी बैंक बैंक करप्ट हो जाए।
तो इसके लिए एक रेशियो है which is capital adequacy ratio C A R. इसका फॉर्मूला दिया हुआ है tier one capital plus tier two capital divided by risk weighted assets into hundred. आपको फोकस करना चाहिए कैपिटल में और एसेट्स पे, कि न्यूमरेटर में कैपिटल है और डिनोमिनेटर में एसेट्स हैं। Where tier one capital is the E S C यानी कि equity share capital plus R N S यानी reserve and surplus minus preliminary expenses. This is the core capital of a bank. Tier two capital, revaluation reserve, hybrid securities etcetera, this is the supplementary capital of the bank. तीसरा आता है रिस्क वेटेड एसेट्स। तो ये कैसे कैलकुलेट होता है? तो जो भी एसेट्स हैं बैंक के, जितने भी उन्होंने बॉन्ड इशू करके रखे हैं, लोन दे के रखे हैं एक्सेट्रा, उन सब की लिस्ट बना लेंगे। फिर एक एक को देखेंगे, यानी एक एक कस्टमर को देखेंगे कि वो ज़्यादा रिस्की है कि नहीं, यानी कि रिस्क हाई है, मीडियम है या लो है। जो कस्टमर बहुत ही धीरे धीरे पैसा दे रहा है, एनपीए में आता है फिर पैसा देता है फिर एनपीए हो जाता है, यानी कि वहाँ पे रिस्क ज़्यादा है, कभी भी डूब सकता है। मीडियम यानी कि एक आध बार डिफ़ॉल्ट हुआ है लेकिन फिर भी अकाउंट रेगुलर है, यानी कि कोई दिक्कत नहीं है। और लो रिस्क का मतलब ये है कि दो दिन पहले ही पैसा मिल जाता है या फिर टाइमली पेमेंट मिल जाता है। तो उस हिसाब से हमने एक एक एसेट को यानी एक एक लोन को बैंक क्लासीफाई कर देती है हाई रिस्क, लो रिस्क या मीडियम रिस्क। उसके हिसाब से उसको वेट दे देती है। वेट का मतलब ये है कि उसमें रिस्क कितना है। जो चीज़ ज़्यादा रिस्की होती है उसको ज़्यादा वेट देंगे, लाइक नाइन्टी परसेंट। जो चीज़ मीडियम रिस्की है उसको मान के चलो फिफ्टी परसेंट वेट दे दिया, और जिस चीज़ में बहुत ही कम रिस्क है उसको टेन परसेंट वेट दे दिया। फिर रिस्क को मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि जो एसेट का वैल्यू है उसको वेट से मल्टीप्लाई कर दिया, और आंसर आएगा रिस्क वेटेड एसेट्स। तो अगर यहाँ पे सौ रुपये का मैंने लोन दिया था और रिस्क बहुत ज़्यादा है तो नाइन्टी रुपीज़ आ जाएगा, यानी कि नाइन्टी परसेंट। और यहाँ पर अगर मैंने सौ रुपये का लोन दिया था जहाँ पे रिस्क बहुत कम है तो यहाँ पे लिखूँगा टेन। अगर मीडियम की बात करूँ, मान के चलो मैंने सौ रुपये का यहाँ पर भी किसी को लोन दिया था, पचास रुपये का रिस्क है तो पचास आ जाएगा यहाँ पे। तो ninety plus fifty one forty plus ten one fifty, तो जो मेरा वन फिफ्टी आ जाएगा, this is the risk weighted assets. मतलब जो एसेट्स मेरी बुक में दिख रहे हैं विच इज़ थ्री हंड्रेड, इसमें मैंने वेट्स को मल्टीप्लाई कर दिया और मेरा रिस्क वेटेड एसेट्स आ गए वन फिफ्टी। ठीक है, जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है it is higher the better. ऐसा इसलिए क्योंकि न्यूमरेटर में आपका कैपिटल है और डिनोमिनेटर में आपका रिस्क है, यानी कि रिस्क वेटेड एसेट्स हैं। तो अगर ये रेशियो यानी कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बहुत ही हाई है, इसका मतलब कैपिटल आपके पास बहुत ज़्यादा है। और अगर ये रेशियो कम है मतलब कैपिटल बहुत ही कम है आपके पास। एक और कारण है हायर द बेटर होने का कि आपके जो रिस्क वेटेड एसेट्स हैं वो बहुत ही कम है। आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ पर भले सौ रुपये का मैंने एडवांस दिया हुआ था, लेकिन रिस्क वेटेड एसेट की वैल्यू सिर्फ दस आ रही है। मान के चलो बाकी दो लोन जो थे ऊपर वाले वो भी लो रिस्क के थे, तो वहाँ पर भी मेरा वैल्यू कम आता, यानी रिस्क वेटेड एसेट्स का जो आंसर है वो बहुत ही कम आता।
इसका मतलब ये हुआ कि उस बैंक ने जितने भी लोन दिए हुए हैं उसमें बहुत ज़्यादा जो हैं वो कम रिस्की हैं, यानी कि लो रिस्क वाले हैं। मतलब वहाँ पर जितने भी कस्टमर हैं उस बैंक के वो बहुत ही अच्छे कस्टमर हैं, कस्टमर टाइम से इंटरेस्ट भी दे देते हैं और प्रिंसिपल का भी रीपेमेंट कर देते हैं। तो देर आर टू रीजंस कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो किसी बैंक का हाई है। वो हो सकता है कैपिटल उसका बहुत ज़्यादा हो या फिर रिस्क वेटेड एसेट्स बहुत कम हो। This is higher the better. इसका मतलब ये है कि अगर दो बैंक के कैपिटल एडिक्वेसी रेशियोज मैं आपके सामने रख दूं तो आपको उसको चूज़ करना चाहिए जिसका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो ज़्यादा है। और एनपीए के केस में, एनपीए के केस में आपको उस बैंक को चूज़ करना चाहिए जिसका ग्रॉस एनपीए परसेंटेज कम है। ठीक है, तो चलिए बैंक की बैलेंस शीट को डिस्कस करते हैं कि बैंक की बैलेंस शीट कैसे होती है। लाइबिलिटीज़ एंड एसेट्स, लाइबिलिटीज़ में share capital, reserve and surplus and liabilities. Assets में मेजर एसेट्स आपके होते हैं लोन्स एंड एडवांसेस और कुछ अदर एसेट्स होते हैं। बैंक के जो लोन्स एंड एडवांसेस होते हैं वो बैंक के मेन एसेट्स होते हैं जहाँ पे रिस्क होता है। मतलब बैंक का काम ही है डिपॉजिट लेना और एडवांस देना। तो सिर्फ एडवांस देना बैंक का मेन काम है, बैंक का जो मेन एसेट है वो है लोन्स एंड एडवांसेस। इसको लेके बैंक को रिस्क होता है कि अगर ये कल को एनपीए हो गया और उसके बाद बैड डेट एक्सपेंस आपको राइट ऑफ करना पड़ गया, यानी कि आपने बैड डेट एक्सपेंस दिखा दिया, एसेट को कम कर दिया और इस एक्सपेंस को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ले गए, और अगर मान के चलो आपके इतने सारे एक्सपेंसेस यानी कि बैड डेट एक्सपेंसेस हो गए, आपको नेट लॉस आ गया। ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नेट लॉस आ गया। ये नेट लॉस का क्या होता है, तो ये net loss reserve and surplus में जाता है और कहीं ना कहीं आपका share capital and reserve and surplus को कम कर देता है। प्रॉफिट आपके शेयर कैपिटल को बढ़ाता है, यानी share capital and reserve and surplus जिसे हम शेयर होल्डर फंड्स कहते हैं उसको बढ़ाता है, और आपका लॉस जो है आपके शेयर होल्डर फंड्स को कम कर देता है। तो आपको दिख रहा होगा कि कैसे कोई एनपीए आपके कैपिटल एंड रिजर्व एंड सरप्लस यानी शेयर होल्डर फंड्स को इरोड करता रहता है, यानी कि खाता रहता है। जिस बैंक के जितने ज़्यादा एनपीए होते जाएंगे उस बैंक का उतना शेयर कैपिटल वो एनपीए खाता जाएगा, यानी कि एनपीए जो एसेट था कल तक, आज वो एक्सपेंस हो गया, एक्सपेंस के बाद वो लॉस हो गया, यानी लॉस बन गया, और लॉस जाके आपका बैलेंस शीट में आपका share capital reserve and surplus को कम कर देता है, यानी कि इरोड कर देता है, यानी कि खा लेता है। तो इस तरीके से लिंक्ड होते हैं, यानी कि कनेक्टेड होते हैं एनपीए और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। During the audit of the weak bank W, RBI has suggested that the bank should either merge with another bank or may close down. Strong bank has submitted a proposal of merger of weak bank with itself. The relevant information and balance sheets of both the companies are as under. Weak bank, strong bank, assigned weights percentage. Gross NPA percentage दिया हुआ है 40% वीक बैंक का और 5% स्ट्रॉन्ग बैंक का। तो सिंस आपको पता चल चुका है कि ग्रॉस एनपीए क्या होता है, आप ये समझ सकते हैं कि 40% का मतलब ये निकलेगा कि वीक बैंक अगर सौ रुपये का लोन देती है तो चालीस रुपये एनपीए होने के चांसेस होते हैं, यानी कि चालीस रुपये एनपीए हो जाते हैं, मतलब चालीस रुपये अनरिकवरेबल की स्थिति में आ जाते हैं। एक बात आप ध्यान रखना, एनपीए का मतलब ये नहीं होता कि आपको बैड डेट्स रिकॉग्नाइज करना ही पड़ेगा। एनपीए का मतलब ये होता है कि सामने वाले का जो पोजीशन है वो बहुत ही क्रिटिकल है, कभी भी डूब सकता है। एनपीए से बहुत बार लोग वापस आ सकते हैं, यानी कि आपका फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा हो सकता है, आप एनपीए से रेगुलर हो सकते हैं, यानी कि आपका सिचुएशन, यानी आपके कस्टमर का, यानी कि बैंक के कस्टमर का जो सिचुएशन है वो अच्छा हो सकता है। तो ग्रॉस एनपीए एक तरीके का सिग्नल है कि आपके बुक्स में जो एसेट्स खड़े हैं, सौ रुपये के एसेट्स, उसमें से चालीस रुपये डूबने के चांस हैं फॉर वीक बैंक। और स्ट्रॉन्ग बैंक में अगर पाँच परसेंट ग्रॉस एनपीए परसेंटेज है, इसका मतलब ये निकलेगा कि अगर स्ट्रॉन्ग बैंक ने सौ रुपये का लोन दिया हुआ है, नाइन्टी फाइव रुपीज़ तो बैंक को मिल ही जाएंगे, पाँच रुपये का रिस्क लग रहा है। और वीक बैंक में अगर आपने सौ रुपये का किसी को लोन दिया हुआ है तो रिस्क है कि चालीस रुपये डूब सकते हैं, सिर्फ साठ रुपये ही आएंगे आपको वापस। थर्टी परसेंट असाइन वेट है। Capital adequacy ratio C A R, total capital upon risk weight assets five and sixteen, assign weight है ट्वेंटी एट। तो आपको दिख रहा होगा कि स्ट्रॉन्ग बैंक का कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो ज़्यादा है तो अच्छी बात है, और वीक बैंक का कम है। Market price per share twelve ninety six, thirty two percent is the assigned weight. Book value को टेन परसेंट हमको असाइन करना है वेट, टोटल इज हंड्रेड परसेंट। तो सिंस हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं जहाँ पर हमने देखा था कि स्वैप रेशियो में अलग-अलग चीज़ का अलग-अलग इंपॉर्टेंस होता है, यानी अलग-अलग रेशियोज़ का अलग-अलग वेट्स होता है, तो यहाँ पर भी हमको वैसे ही करना है। Trading on stock exchange irregular frequent, balance sheet in lakhs, paid up share capital one fifty five hundred, reserve and surplus eighty fifty five hundred, deposits four thousand forty four thousand, other liabilities eight ninety twenty five hundred, total liabilities five one two zero five two five double zero, cash in hand and with RBI four hundred twenty five hundred, balance with other banks zero two thousand.
Investments 1100, 19,000, advances 3500, 27,000, other assets 72,000, preliminary expenses 50 and 0। Preliminary expenses का मतलब होता है डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, यानी कि कंपनी चालू करने के पहले के खर्चे। यूजुअली कंपनीज क्या करती हैं, जो भी खर्चा हो चुका होता है कंपनी चालू करने का उसको बुक्स में रिकॉग्नाइज कर लेती है एज एन एक्सपेंस, बट उसको एक बार में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं दिखाती, उसको डिफर करती जाती है, यानी हर साल थोड़ा थोड़ा एक्सपेंस दिखाते हैं, यानी कि प्रीलिमिनरी एक्सपेंस दिखाते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट में, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और एसेट के रूप में यानी डेबिट बैलेंस के रूप में प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस आपका दिखता है एसेट साइड में। एक्चुअली में प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस एक्चुअली में कोई एसेट नहीं होता, वो तो सिर्फ एक अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है कि आपने उसका डेबिट बैलेंस को पार्क कर दिया एसेट साइड में और धीरे धीरे हर साल आपने एक्सपेंस बुक्स में दिखाया, यानी कि जो 50 दिख रहा है वो धीरे धीरे ख़त्म होता जाएगा। You are required to calculate the swap ratio based on above weights. तो स्ट्रॉन्ग बैंक अक्वायरर है, वीक बैंक अक्वायर्ड है, स्ट्रॉन्ग बैंक टेक ओवर करने वाला है वीक बैंक को। स्वैप रेशियो में सबसे पहले ग्रॉस एनपीए निकालेंगे, यानी कि अक्वायर्ड का जीएनपीए अपॉन अक्वायरर का जीएनपीए 40% अपॉन 5% 8:1। इस क्वेश्चन का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट यही है जहां पर बहुत सारे स्टूडेंट से मिस्टेक हो जाती है, प्लीज़ ध्यान से सुनेगा कि हमारा आंसर आया है 8:1। अगर आगे का डेटा मैं नहीं पढ़ूं और इसी को स्वैप रेशियो मान लूं तो 8:1 का मतलब क्या निकलेगा? 8:1 का मतलब ये निकलेगा that 8 shares of the acquirer for every 1 share of the acquired. ऐसा मैंने आपको बताया हुआ है कि जो एक्सचेंज रेशियो है यानी कि स्वैप रेशियो है उसका इंटरप्रिटेशन कैसे करना है। तो अगर 8:1 आपका आ रहा है आंसर, तो आप ये कहेंगे that 8 shares of the acquirer for every 1 share of the acquired, मतलब 1 शेयर ऑफ द अक्वायर्ड के पीछे में 8 शेयर्स ऑफ द अक्वायरर मिल जाएंगे, यानी 1 share of the weak limited के बदले में 8 शेयर स्ट्रॉन्ग लिमिटेड के मिल जाएंगे। थोड़ा सा इलॉजिकल लग रहा होगा। इलॉजिकल इसलिए लग रहा है क्योंकि सिंस वीक बैंक की जो स्थिति है यानी कि पोजीशन है वो बहुत ही क्रिटिकल है, वहाँ पर 40% का एनपीए है जो अच्छी बात नहीं है, वो बुरी बात है। जबकि स्ट्रॉन्ग बैंक का एनपीए सिर्फ 5% है जो कि बहुत अच्छी बात है, because gross NPA is lower the better. तो स्ट्रॉन्ग बैंक को अपने 8 शेयर्स क्यों देने चाहिए for 1 share of weak bank? उसको तो उल्टा करना चाहिए, यानी कि उसको 8 शेयर्स ऑफ वीक बैंक के बदले में अपना एक शेयर देना चाहिए, वो तो ज़्यादा लॉजिकल लग रहा है। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे, यानी कि हम स्विच कर देंगे।
एट इज टू वन वाले एक्सचेंज रेशियो को एज वन इज टू एट, अब हम इसको वन इज टू एट पढ़ेंगे, यानी कि one share of the acquirer for eight shares of the acquired, यानी one share of strong bank for eight shares of weak bank. तो यहाँ पर ये ज़्यादा लॉजिकल लग रहा है कि आपका एक शेयर जाएगा against eight shares of weak bank. क्यों? क्योंकि जो एनपीए है वो ये बता रहा है कि भले एनपीए परसेंटेज ज़्यादा हो वीक बैंक का, वो कोई अच्छी बात नहीं है, वो तो बल्कि बहुत ही बुरी बात है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो अक्वायर्ड का सी ए आर अपॉन अक्वायरर का C A R five percent upon sixteen percent point three one two five is to one. M P S तो अक्वायर्ड का एम पी एस अपॉन अक्वायरर का M P S rupees twelve per share upon rupees ninety six per share, rupees rupees cut जाएगा, शेयर शेयर कट जाएगा, आंसर आएगा point one two five is to one. और बी वी पी एस अक्वायर्ड का B V P S upon acquirer का B V P S rupees twelve per share upon rupees one twenty per share point one zero is to one. ये twelve rupees and one twenty rupees कैसे आया, चलिए वर्किंग नोट देख लेते हैं। हमको निकालना है बुक वैल्यू पर शेयर, तो उसके लिए हमने ले लिया share capital one fifty lakhs, five hundred lakhs, reserve and surplus eighty lakhs, fifty five hundred lakhs, तो टोटल आ गया two thirty lakhs and six thousand lakhs. Preliminary expenses since कोई एसेट नहीं होता, आपको इसको माइनस कर देना चाहिए, यानी कि फिफ्टी आपको माइनस कर देना चाहिए to arrive at the net worth और book value which is one eighty lakhs and six thousand lakhs. तो कई बार हम लोग नेट वर्थ का फॉर्मूला यूज़ कर चुके हैं, यानी कि इक्विटी का फॉर्मूला यूज़ कर चुके हैं, इसलिए वहाँ पर मैंने ये बात नहीं बताया था कि आपको प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस माइनस करना होता है, क्योंकि क्वेश्चन में उसका डेटा नहीं था। सिंस इस क्वेश्चन में प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस का डेटा दिया हुआ है, इसलिए आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सिंस प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस या फिर कोई और तरीके का डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपका एसेट नहीं होता, इसलिए आपको आपका E S C plus P S C plus R N S में से इसको माइनस करना होता है। To arrive at the net worth और बुक वैल्यू, इसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स से। नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स कुछ इस तरीके से निकलेगा कि 150 lakh is the share capital और दस रुपये का एक शेयर है, तो 150 lakh upon ten is 15 lakh shares and 500 lakhs rupees is the share capital और दस रुपये का एक शेयर है तो 500 अपॉन 10 50 लाख शेयर्स।
तो 180 lakh rupees divided by 15 lakh shares, rupees 12 आपका आ गया book value per share of weak bank, and 6000 lakh rupees divided by 50 lakh shares, 120 rupees per share आपका आ गया BVPS book value per share. तो rupees 12 per share upon rupees 120 per share, यानी अक्वायर्ड का BVPS अपॉन अक्वायरर का BVPS point one zero is to one. अब छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, ये बात याद रखने की कि आपको जो स्वैप रेशो निकालना है उसमें स्विच करना है या नहीं करना। ये ट्रिक ये है कि जो भी आप पैरामीटर ले रहे हो, यानी कि एनपीए ले रहे हो, ये लोअर द बेटर है या हायर द बेटर है, मतलब इसका कम होना अच्छी बात होती है या ज़्यादा होना अच्छी बात होती है। तो ये कम होना अच्छी बात होती है, यानी कि जितना एनपीए कम होगा उतना अच्छा है। जब ऐसी बात आएगी, यानी लोअर द बेटर वाला पैरामीटर होगा, तो आपको स्विच करना है। लेकिन बाकी केसेस में जैसे कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो हो गया, मार्केट प्राइस पर शेयर हो गया या बुक वैल्यू पर शेयर हो गया, इन तीनों केसेस में ये तीनों पैरामीटर्स हायर द बेटर अच्छे होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर हम कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो की बात करें तो थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया था कि ये हायर द बेटर अच्छा होता है। ये देखिए C A R is higher the better. दूसरा है मार्केट प्राइस पर शेयर, तो किसी भी शेयर की मार्केट प्राइस ज़्यादा होती है तो अच्छी बात होती है, और बुक वैल्यू पर शेयर भी ज़्यादा होती है तो अच्छी बात होती है। तो ये जो बाकी पैरामीटर्स हैं, since they are higher the better, इसलिए हमने यहाँ पे स्विच नहीं किया। But NPA since lower the better अच्छा होता है, इसलिए हमने स्विच किया, एट इज टू वन को वन इज टू एट बना दिया। ठीक है, तो सिंस इस क्वेश्चन में ऐसा एक पैरामीटर था जो लोअर द बेटर था, इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन कर पाया कि स्विच करना है। अभी तक की हमारी जो जर्नी रही है वहाँ पर स्विच नहीं करना पड़ा था, क्योंकि जो भी पैरामीटर्स थे वो ऑलरेडी हायर द बेटर थे। ठीक है, तो इस तरीके से आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि आपको स्विच कहाँ पर करना है जहाँ पर लोअर द बेटर पैरामीटर हो, और स्विच कहाँ पर नहीं करना जहाँ पर हायर द बेटर पैरामीटर हो। तो चलिए स्वैप रेशो निकाल लेते हैं। जीएनपी हमको दिया हुआ है वन बाई एट यानी one is to eight, multiply कर देंगे थर्टी परसेंट तो आएगा zero point zero three seven five numerator, point three one two five upon one into twenty eight percentage zero point zero eight seven five आ जाएगा numerator, M P S point one two five upon one into thirty two percentage zero point zero four आ जाएगा न्यूमरेटर, और B V P S point one zero is to one यानी कि point one zero upon one into ten percent point zero one आ जाएगा न्यूमरेटर। तो हमारा टोटल न्यूमरेटर होने वाला है zero point zero three seven five plus zero point zero eight seven five plus zero point zero four plus zero point zero one, total point one seven five, यानी कि स्वैप रेशियो हो गया point one seven five is to one.
जिसको हम रीड करेंगे point one seven five share of the acquirer for every one share of the acquired, यानी zero point one seven five share of the strong bank for every one share of weak bank. Question का सेकेंड रिक्वायरमेंट है ascertain the number of shares to be issued to weak bank. तो नंबर ऑफ न्यू शेयर्स यानी कि number of new acquirer shares issue to acquired company share holders, acquired acquirer का कॉलम, अक्वायर्ड के एक शेयर के बदले में acquirer point one seven five share अपना देगा, तो अक्वायर्ड के फिफ्टीन लाख शेयर्स के बदले में अक्वायरर कितने शेयर्स देगा? तो point one seven five upon one into fifteen lakh, two point six two five lakh shares acquirer दे देगा, यानी स्ट्रॉन्ग बैंक दे देगा वीक बैंक को। ठीक है, तो वीक बैंक के शेयर होल्डर से सारे के सारे शेयर्स यानी पंद्रह लाख शेयर्स स्ट्रॉन्ग बैंक ले लेगा और उसके बदले में अपने two point six two five lakh shares दे देगा। Prepare the balance sheet after merger. ठीक है, तो चलिए समझते हैं कि अक्वायरर हमारा स्ट्रॉन्ग बैंक है, अक्वायर्ड हमारा वीक बैंक है। वीक बैंक का नेटवर्थ कितना है, यानी वैल्यू कितनी है? वैल्यू है E S C plus P S C plus R N S minus preliminary expenses one fifty lakh plus eighty lakh minus fifty lakh, यानी वन एट्टी लाख। ये वन एट्टी लाख क्या है? This is the value of weak bank, कि वीक बैंक का नेटवर्थ कितना है। और अगर आप परचेज कंसिडरेशन देखोगे तो परचेज कंसिडरेशन अक्वायरर यानी स्ट्रॉन्ग बैंक ने कितना दिया? स्ट्रॉन्ग बैंक ने दिया two point six two five lakh shares और उनका एक शेयर दस रुपये का है, यानी twenty six point two five lakh rupees acquirer ने दे दिया अक्वायर्ड कंपनी के शेयर होल्डर्स को और उनसे पूरी की पूरी कंपनी ले ली। तो आपको दिख रहा होगा कि स्ट्रॉन्ग बैंक के तो मज़े हो गए, यानी स्ट्रॉन्ग बैंक ने वन एट्टी लाख रुपीज़ का चीज़ twenty six point two five lakh rupees में ले लिया। मतलब आप मार्केट गए और एक सौ अस्सी रुपये की चीज़ आपको twenty six point two five में मिल जाए तो कितना बढ़िया होगा, आपको बहुत ज़्यादा सेविंग्स हो जाएगी। यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बैंक यानी अक्वायरर को भी बहुत सारी सेविंग्स हो गई, यानी वन एटी लाख रुपीज़ के बदले सिर्फ twenty six point two five lakh rupees देना पड़ा और एक सौ अस्सी लाख की चीज़ उनको मिल गई। तो strong bank acquired one eighty lakh rupees worth of weak bank at the rate rupees twenty six point two five lakh. तो कैपिटल रिजर्व यानी कि savings is equal to one eighty lakh rupees minus twenty six point two five lakh is one fifty three point seven five lakh rupees. तो इतने रुपयों की सेविंग्स हो गई स्ट्रॉन्ग बैंक को due to acquisition of weak bank. ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो अक्वायर्ड है यानी जो वीक बैंक है उसकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो बहुत वीक है, मतलब उसका एनपीए बहुत हाई है, उसका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो अच्छा नहीं है। ये बहुत सारे कारण होते हैं कि कोई ऐसी बैंक हो तो जो बहुत ही कम वैल्यू पे सेल आउट हो जाए।
ठीक है, अब क्वेश्चन ने हमसे कहा था कि बैलेंस शीट बना के दो। मैं आपको बैलेंस शीट पहले ब्रेकअप के रूप में, यानी कि स्ट्रॉन्ग बैंक का अलग, वीक बैंक का अलग करके समझाऊंगा और उसके बाद फाइनल एग्जाम का जो आंसर है वो बताऊंगा। Liabilities, assets, strong bank, weak bank total, strong bank, weak bank total. तो सबसे पहले एसेट साइड देखते हैं। स्ट्रॉन्ग बैंक के पास थे 2500 cash in hand, weak bank के पास थे 400, टोटल होगा 2900। ऐसे करते करते आप टोटल करते जाओगे तो फाइनली आंसर आएगा टोटल 52,500 स्ट्रॉन्ग बैंक के एसेट्स हैं, 5070 वीक बैंक के एसेट्स हैं, 5750 total is the total assets of the merged bank. यहाँ पर प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस मैंने नहीं लिखा क्योंकि प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस टेक ओवर के समय ख़त्म हो गया। लाइबिलिटीज़ की बात करते हैं तो लाइबिलिटीज़ में अगर आप देखोगे तो स्ट्रॉन्ग बैंक का paid up share capital 500, reserve and surplus 5500, deposit 44,000, other liabilities 2500, total 52,500। तो स्ट्रॉन्ग बैंक का जो बैलेंस शीट था मर्जर से पहले वो मर्जर के बाद भी उतना ही रहेगा, यानी कि 52,500 का जो टोटल था वो मेंटेन होके चलेगा। लेकिन वीक बैंक को उसने 26.25 लाख शेयर्स अपने दे दिए तो total paid up share capital हो गया 526.25, रिजर्व एंड सरप्लस 5500 सिर्फ रहेंगे। कैपिटल रिजर्व जो मैंने कैलकुलेट किया 153.75 वो आपका सेविंग्स हो गया, यानी वीक बैंक के कॉलम में लिख लेंगे तो टोटल आ जाएगा 153.75, deposit 4000, other liabilities 890, total हो गया 5070। तो आप नोटिस कर सकते हैं कि वीक बैंक की जो बैलेंस शीट है आफ्टर मर्जर वो टैली हो जा रही है, यानी 5070 is equal to 5070, ठीक है। और जो स्ट्रॉन्ग बैंक की बैलेंस शीट थी आफ्टर मर्जर और बिफोर मर्जर वो सेम है, आपको दिख रहा होगा। तो अब इन दोनों को जोड़ देंगे, यानी कि strong bank plus weak bank, और सिर्फ टोटल कॉलम ही शो करेंगे एग्जाम में। तो final answer for exam is liabilities in lakhs, paid up share capital 526.25, reserve and surplus 5500, capital reserve 153.75, deposit 48,000, other liabilities 3390, cash in hand 2900, balance with other banks 2000, investment 20,100, advances 30,500 and other assets 2070। Total आपका मैच हो गया 57570, 57570। तो ये सिर्फ नॉलेज पर्पज़ के लिए मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपको सेविंग्स हो गई, यानी कि 153.75 बच गए स्ट्रॉन्ग बैंक के in the acquisition of weak bank, उसको सिर्फ 26.25 रुपीज़ देने पड़े in lakhs to acquire weak bank. अगर आप नोटिस करोगे आपको दिखेगा कि 26.25 plus 153.75 is equal to 180 lakh rupees. मतलब कि जो नेटवर्थ हमने कैलकुलेट की थी थोड़ी देर पहले, which is this 180 lakh, this is nothing but 26.25 plus 153.75। यानी कि नेटवर्थ निकालने का दूसरा तरीका होता है total assets minus total liabilities. अगर आप 5070 एसेट्स में से 4000 और 890 को माइनस कर दोगे तो 180 लैक्स आ जाएगा, और 180 लैक्स का ब्रेकअप शेयर कैपिटल में होगा 26.25 और कैपिटल रिजर्व के रूप में होगा 153.75। फिर final answer is this, this is the balance sheet of the merged bank. Calculate CAR and gross NPA of the strong bank after merger. तो CAR यानी capital adequacy ratio is total capital upon risky weighted assets. CAR before merger weak bank का था 5% और स्ट्रॉन्ग बैंक का था 16%। टोटल कैपिटल यानी कि नेटवर्थ थी 180 लाख एंड 6000 लाख। थोड़ी देर पहले हमने कैलकुलेट किया था, ये देखिए 180 lakh and 6000 lakh, this is the net worth और द बुक वैल्यू। तो आपका रिस्की वेटेड एसेट्स आ जाएगा which is 3 which is 2 upon 1, यानी कि total capital 180 lakh rupees divided by 5% यानी कि 3600 lakh and 6000 lakh divided by 16% 37,500 lakhs. Total आ जाएगा आपका capital 6180 lakh rupees and total आपका आ जाएगा risky weighted assets 41,100 lakh rupees. तो सिंस मेरे पास टोटल कैपिटल मर्ज्ड बैंक आ चुका है और total risky weighted assets merged bank आ चुका है, फॉर्मूला लगा दूंगा 6180 upon 41100 into 100, 15.04 percentage is your capital adequacy ratio, यानी कि मर्ज्ड बैंक का कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है 15.04 परसेंटेज। दूसरा है GNPA। तो GNPA का जो परसेंटेज है, जिसे GNPA रेशियो भी बोलते हैं, that is gross NPA upon gross advances into 100। GNPA before merger दिया हुआ था 40% यानी 0.4 और 5% यानी कि 0.05। इसका मतलब क्या होता है, यानी कि 0.4 का मतलब होगा GNPA अपॉन एडवांसेस। तो एडवांसेस हमें बैलेंस शीट में मिलेंगे, ये देखिए बैलेंस शीट में एडवांसेस है 3500, यहाँ से भी दिखा देता हूँ, यानी क्वेश्चन से भी दिखा देता हूँ। ये देखिए 3500 एडवांसेस हैं वीक बैंक के और 27,000 एडवांसेस है स्ट्रॉन्ग बैंक के।
तो point four is equal to G N P A of weak bank divided by thirty five hundred lakh rupees, आपका आ जाएगा फोर्टीन हंड्रेड लाख रुपीज़, यानी कि पॉइंट फोर को मल्टीप्लाई कर दोगे थर्टी फाइव हंड्रेड लाख से तो ग्रॉस एन पी आ जाएगा। वैसे ही पॉइंट जीरो फाइव को मल्टीप्लाई कर दोगे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड लाख से तो आपका आ जाएगा gross N P A of strong bank thirteen fifty lakhs, यानी one three five zero lakhs. Total gross N P A of the merge bank है fourteen hundred lakh rupees plus one three five zero lakhs is two seven five zero lakhs. तो इस तरीके से हमारा कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आ गया और ग्रॉस एन पी ए आ गया। तो इस तरीके से सॉल्व होता है Banks का क्वेश्चन, यानी मर्जर एंड Acquisitions कैसे होता है बैंक में वो हमने देखा, एनपीए क्या होता है वो सीखा, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो कैसे काम करता है वो देखा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे cash flow. Use the concept of multiple growth DDM discussed in equity valuation chapter. तो इक्विटी वैल्यूएशन चैप्टर में जो हमने मल्टीपल ग्रोथ डीडीएम का कंसेप्ट सीखा था उसको यूज़ करने जा रहे हैं। वहाँ पर हमने सीखा था टेबल प्लस फार्मूला, यानी टेबल बनाते थे उससे एक प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे, फॉर्मूला लगाते थे उससे प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे और जोड़ देते थे table plus formula. Formula use करते थे यूजुअली कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का। Here discount the cash flows, तो यहाँ पर हम लोग Dividend को डिस्काउंट नहीं करेंगे, यहाँ पर Cash Flows को डिस्काउंट करेंगे, लेकिन जो कंसेप्ट सीखा था ऑफ मल्टीपल ग्रोथ डीडीएम उसको यूज़ करेंगे। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Yes Limited wants to acquire No Limited and the cash flows of Yes Limited and the merged entity are given below, rupees in lakh, year 1, 2, 3, 4, 5. Yes Limited के cash flows and merged entity के Cash Flows दिए हुए हैं। Earning would have witnessed 5% constant growth rate without merger and 6% with merger on account of economies of operations after 5 years in each case. इसका मतलब ये है कि अगर येस लिमिटेड मर्जर नहीं करती नो लिमिटेड के साथ तो वो 5% के रेट से ग्रो करती, यानी उसके जो Cash Flows हैं वो 5% के कांस्टेंट रेट से ग्रो होते। बट सिंस इन्होंने मर्जर कर लिया है, अब ये लोग ग्रो होंगे पाँचवें साल के बाद से, यानी after 5 years at a constant growth rate of 6%। The cost of capital is 15%, यानी कि के सी दिया हुआ है 15%। The number of shares outstanding in both the companies before the merger is same.
and the companies agree to an exchange ratio of 0.5 shares of Yes Limited यानी कि acquirer for each share of No Limited यानी acquired. तो 0.5 shares of the acquirer for one share of the acquired का मतलब होगा यहाँ पर 0.5 is to one. तो हमारा एक्सचेंज रेशियो हो गया 0.5 is to one. PV factors यानी present value factors at 15% for years 1 to 5 are 0.870, 0.756, 0.658, 0.572, 0.497 respectively. You are required to compute the value of Yes Limited before and after merger. So given G यानी growth rate constant after T is equal to 5, 5% before merger यानी कि without merger, 6% with merger यानी after merger. TOC यानी cost of capital यानी कि KC 15% 15%. तो सिंस हम लोग मल्टीपल ग्रोथ डीडीएम का फंडा यूज़ करने वाले हैं, हम लोग टेबल बनाएंगे। सबसे पहले टेबल बनेगा present value of cash flows up to 5 years. तो year end 1, cash flow of Yes Limited before merger यानी कि मर्जर अगर नहीं करता तो 175 लाख रुपीज़ आते पहले साल के अंत में। उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे एट the rate 15% यानी कि मल्टीप्लाई कर देंगे 175 को विथ 0.870, तो आंसर आ जाएगा 152.25, यानी कि 175 लैक्स का प्रेजेंट वैल्यू आ गया 152.25। और सिंस मर्जर कर लिए हैं, एक साल बाद 400 लाख रुपए आएंगे, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो 400 lakh multiply by 0.870 is 348। Second year and में क्या होगा, सेकेंड ईयर एंड में 200 लैक्स आते अगर मर्जर नहीं करते तो, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाली यानी मल्टीप्लाई कर दिया 0.756 से, तो आ गया 151.20। और सिंस मर्जर कर चुके हैं, सेकेंड ईयर के एंड में 450 लाख रुपीज़ आएंगे, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे यानी कि 450 लैक्स को मल्टीप्लाई करेंगे 0.756 से, तो आएगा 340.20। तो ऐसा हम लोग present value of cash flows before merger यानी विदाउट मर्जर भी निकालेंगे, जिसका टोटल आएगा 882.44, यानी मर्जर नहीं करते तो टेबल का आंसर आ गया 882.44। और सिंस मर्जर किए यानी present value of the cash flow of the merge entity आ गया 1679.27। तो टेबल का आंसर आ चुका है, फॉर्मूला का आंसर निकाल लेते हैं। क्वेश्चन का कहना है कि पाँचवें साल के बाद से ग्रोथ रेट कांस्टेंट रहेगी, यानी कि जो फॉर्मूला यूज़ करेंगे वो कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो Yes Limited before merger cash flow 6 क्या होता, तो C F five into one plus G, three fifty into one plus zero point zero five, three six seven point five zero cash flow of six period हो जाता।
अगर मर्जर नहीं होता तो। उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, यानी cash flow at year end six का प्रेजेंट वैल्यू जो आएगा वो आएगा प्रेजेंट वैल्यू फाइव, यानी P V five is equal to C F six upon K C minus G. मैंने आपको इक्विटी वैल्यूएशन चैप्टर पढ़ाते समय बताया था कि जो प्रेजेंट वैल्यू आती है वो वन पीरियड बैक आती है, यानी कि Cash Flow सिक्स का अगर आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो तो वो पी वी सिक्स नहीं आएगा, वो पी वी फाइव आएगा। तो three six seven point five zero upon point one five minus point zero five rupees three six seven five lakhs आ गया प्रेजेंट वैल्यू फाइव, यानी पी वी फाइव आ चुका है। यानी आने वाले जितने भी Cash फ्लोज हैं उसका present value at fifth year end आ चुका है। अब सिंस ये पी वी फाइव पे खड़ा है, इसका प्रेजेंट वैल्यू यानी कि टुडे यानी कि पी ज़ीरो निकालना पड़ेगा, यानी present value of P V five निकालना पड़ेगा, जो कि निकलेगा P V five upon one plus K C का पावर फाइव, यानी कि rupees three six seven five lakh multiply by point four nine seven one eight two six point four seven five lakh rupees आ जाएगा पी ज़ीरो, यानी कि फॉर्मूला का आंसर। तो मर्ज एंटिटी का निकाल लेते हैं। मर्ज एंटिटी का cash flow of the sixth period यानी कि सिक्स पीरियड एंड का cash flow is equal to cash flow of the fifth period into one plus G, यानी कि six twenty into one plus zero point zero six, तो six five seven point two zero. Present value five is equal to C F six upon K C minus G, तो six five seven point two zero upon point one five minus point zero six seven three zero two point two two lakh rupees. P zero निकाल लेंगे, यानी कि present value of P V five is P V five upon one plus K C का power five seven three zero two point two two lakh rupees into point four nine seven, यानी कि three six two nine point two zero lakh rupees. तो वैल्यू ऑफ येस लिमिटेड आ जाएगा P zero table plus P zero formula, यानी कि टेबल प्लस फॉर्मूला। तो eight eight two point four four zero जो टेबल से निकाला प्लस फार्मूला से one eight two six point four seven five, यानी कि two seven zero eight point nine one five is the value of Yes Limited before merger in lakhs. One six seven nine point two seven, तो टेबल से हमारा one six seven nine point two seven आया था, फॉर्मूला से हमारा three six two nine point two zero आया, यानी कि प्लस कर देंगे three six two nine point two zero, total five three zero eight point four seven is the value of Yes Limited after merger. ठीक है, value of acquisition, value of acquisition का यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ करेंगे, value of the merge entity minus value of Yes Limited, यानी value after merger minus value before merger, five three zero eight point four seven lakhs minus two seven zero eight point nine one five lakhs, यानी कि वैल्यू ऑफ एक्विजिशन आ जाएगा two five nine nine point five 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 lakhs.
Gain to the share holders of Yes Limited. Exchange ratio है point five is to one. Let us assume the number of acquirer shares is equal to number of acquired shares is equal to X. तो क्वेश्चन में दिया हुआ था कि जो नंबर ऑफ अक्वायरर शेयर्स हैं that is equal to the number of acquired shares. तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि these shares are x. तो number of new acquirer shares कितना होगा? It will be exchange ratio multiply by acquired का शेयर्स, यानी कि point five zero upon one into X, यानी पॉइंट फाइव जीरो एक्स। तो combined number of acquirer shares will be X plus point five zero X, old plus new, यानी कि ऑलरेडी अक्वायरर ने X number of shares issue कर रखे थे और नए शेयर्स इशू कर देगा पॉइंट फाइव जीरो एक्स। तो total shares of the acquirer will be one point five zero X. Share holders की अगर हम बात करेंगे तो येस लिमिटेड के जो शेयर होल्डर्स ऑलरेडी थे उनके पास कितना था? तो उनके पास एक्स शेयर्स थे out of one point five zero X shares. Ratio की बात करेंगे तो one upon one point five zero total share holding है येस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स की in the Yes Limited after merger. और नो लिमिटेड के शेयर होल्डर्स अब बन चुके हैं येस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स, उनके पास आ गए हैं point five zero X shares out of one point five zero X shares. Ratio की बात करेंगे तो point five upon one point five of the total number of shares आ गए हैं नो लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के पास, जो कि अब बन चुके हैं येस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स। तो gain to the share holders of Yes Limited is shares of Yes Limited in the merge entity five three zero eight point four seven lakhs. हमारा वैल्यू आया था येस लिमिटेड का after merger five three zero eight point four seven lakh rupees multiply by one upon one point five यानी कि three five three eight point nine eight lakh rupees. तो gain to the share holder is share of the Yes Limited in merge entity minus value of Yes Limited before merger three five three eight point nine eight lakh rupees minus two seven zero eight point nine one five lakh rupees eight three zero point zero six five lakh rupees is the gain to the share holders of Yes Limited. तो येस लिमिटेड का पूरा वैल्यू कितना है? येस लिमिटेड का पूरा वैल्यू है five three zero eight point four seven lakhs. उसका one upon one point five share holding किसके पास है? तो येस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के पास है। मतलब उनके पास जो शेयर्स पड़े हुए हैं उनकी वैल्यू कितनी है? It is five three zero eight point four seven into one upon one point five यानी कि three five three eight point nine eight lakhs. उनके पास जो शेयर्स थे अगर मर्जर नहीं होता तो उसकी वैल्यू कितनी होती? तो उसकी वैल्यू हमने थोड़ी देर पहले निकाली थी जो कि थी two seven zero eight point nine one five.
इसका मतलब ये निकलेगा कि येस लिमिटेड के सारे शेयर होल्डर्स को एक जगह खड़ा कर दो और उनकी शेयर होल्डिंग को अगर आप नज़र मारोगे तो आपको पता चलेगा कि उनके पास जो शेयर्स हैं टोटल उनकी वैल्यू थी 2708.915 अगर मर्जर नहीं होता। और सिंस मर्जर हो चुका है, उनके पास जो शेयर्स पड़े हैं उनका जो वैल्यू है वो हो चुका है 3538.98, यानी कि कहीं ना कहीं जो येस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स हैं उनको मर्जर के कारण गेन हुआ है। कितना गेन हुआ है? तो 830.065 लाख रुपीस का गेन हुआ है। तो इस तरीके से सॉल्व होता है आपका Cash Flow का क्वेश्चन, जहाँ पे हम लोग मल्टीपल ग्रोथ डीडीएम यानी कि टेबल प्लस फार्मूला का कंसेप्ट यूज़ करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे dividend. Use the concept of constant growth DDM. तो जो कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का कंसेप्ट हमने सीखा था इन इक्विटी वैल्यूएशन, उसको यूज़ करना है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। AFC Limited wishes to acquire BCD Limited. The shares issued by the two companies are 10 lakh and 5 lakh respectively. Calculate the increase in the total value of BCD Limited resulting from the acquisition on the basis of following conditions. Current expected growth rate of BCD Limited 7%. Expected growth rate under control of AFC Limited without any additional capital investment and without any change in risk of operations 8%. Current market price per share of AFC Limited 100. Current market price per share of BCD Limited 20. Expected dividend per share of BCD Limited 0.60. तो AFC Limited acquirer है जो टेक ओवर करना चाहता है BCD Limited को, यानी अक्वायर्ड को। क्वेश्चन में डेटा जिस तरीके से दिया हुआ है उसको मैंने टेबुलर फॉर्मेट में रीड्रॉ कर दिया। तीन कॉलम बना दिए, AFC Limited acquirer, BCD Limited acquired और मर्ज्ड एंटिटी। ग्रोथ परसेंटेज है BCD Limited का 7% और मर्जर के बाद 8%। MPS यानी कि P0 दिया हुआ है hundred rupees per share of AFC Limited, twenty rupees per share of BCD Limited. D1 यानी कि एक्सपेक्टेड Dividend दिया हुआ है point six zero rupees per share. Number of shares दिया हुआ है ten lakh shares of AFC Limited, five lakh shares of BCD Limited. Question पूछ रहा है increase in the value of BCD Limited, जो कि निकलेगा value of BCD Limited after merger and value of BCD Limited before merger. दोनों जगह पर हम लोग कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का कंसेप्ट यूज़ करेंगे, यानी कि D one upon E R minus G use करेंगे, जिससे हमारा पी ज़ीरो आ जाएगा और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ शेयर से, तो वैल्यू ऑफ द कंपनी आ जाएगा।
Before merger constant growth D D M use करेंगे, यानी कि D one upon E R minus G use करेंगे multiply by number of shares, तो यहाँ से भी हमारा एक पी जीरो आ जाएगा। आप नोटिस करेंगे तो जी का कलर यहाँ पर रेड है और यहाँ पर ब्लू है। ये बताने का पर्पस ये था कि यहाँ पर जो जी है बिफोर मर्जर वो सेवन परसेंट है और आफ्टर मर्जर एट परसेंट है, यानी कि आफ्टर मर्जर जो जी है वो हम लोग एट परसेंट यूज़ करेंगे यहाँ पर, और बिफोर मर्जर जो जी है उसको सेवन परसेंट यूज़ करके चलेंगे। लेकिन हमारे पास यहाँ पर ई आर यानी एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न नहीं है, पहले उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो let us calculate E R first. तो P zero is to D one upon E R minus G. P zero मेरे पास है twenty rupees per share, D one है point six zero rupees per share, E R मुझे निकालना है, ग्रोथ रेट बिफोर मर्जर दिया हुआ है पॉइंट जीरो सेवन, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ई आर आएगा पॉइंट वन यानी कि टेन परसेंट। तो पी जीरो आफ्टर मर्जर आपको निकालना है which is D one upon E R minus G. तो D one point six zero upon E R minus G यानी कि point one zero minus point zero eight rupees thirty per share. तो increase in the value of B C D limited is rupees thirty per share multiply by five lakh shares, यानी कि market value after merger minus कर देंगे twenty rupees per share into five lakh shares market value before merger. तो one crore fifty lakh is the value of B C D limited after merger, one crore was the value before merger. तो increase in the value of B C D limited is fifty lakh rupees. Second है, on the basis of aforesaid conditions calculate the gain और loss to the shareholders of both the companies if AFC Limited were to offer one of its shares for every four shares of BCD Limited. Exchange ratio दिया हुआ है one is to four. One is to four का मतलब होता है one share of the acquirer for every four share of the acquired, यानी one share of AFC Limited for every four shares of BCD Limited. ठीक है। Number of new acquirer shares is one upon four into five lakh, यानी कि one point two five lakh shares acquirer दे देगा, यानी कि एएफसी लिमिटेड अपने one point two five lakh shares दे देगा और बीसीडी लिमिटेड के सारे शेयर्स ले लेगा। तो क्वेश्चन में हमको निकालना है gain to the shareholders of both the companies. सबसे पहले market price of the share after merger निकाल लेते हैं। तो मार्केट वैल्यू बिफोर मर्जर थी thousand lakh and hundred lakh, total था eleven hundred lakh. Number of equity shares दिए हुए हैं ten lakh equity shares and five lakh equity shares acquired के, और मार्केट प्राइस पर शेयर दिया हुआ है before merger hundred rupees per equity share, twenty rupees per equity share. Number of equity shares after merger कितना हो जाएगा? तो अक्वायरर कंपनी के तो दस लाख ही रहेंगे, यानी ओल्ड का ओल्ड ही रहेगा, लेकिन न्यू शेयर्स यानी कि one point two five lakh equity shares दे दिए जाएंगे to the acquired company shareholders और उनसे five lakh equity shares of the acquired company ले लिए जाएंगे।
तो टोटल हमारे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स हो जाएंगे 11.25 lakh equity shares. Market value क्या हो जाएगी आफ्टर मर्जर? तो आफ्टर मर्जर एएफसी लिमिटेड का तो हज़ार लाख का हज़ार लाख ही रहेगा। हमने थोड़ी देर पहले कैलकुलेट किया कि what will be the market value after merger of BCD limited. तो बीसीडी लिमिटेड का आफ्टर मर्जर मार्केट वैल्यू हो जाएगा 150 लाख, यानी कि 1 करोड़ 50 लाख। तो total market value after merger is thousand lakh plus 150 lakh, 1150 lakh. तो एमपीएस आफ्टर मर्जर हमारा हो जाएगा फाइव अपॉइंट फोर, यानी कि market value after merger divided by number of equity shares after merger, 1150 lakh rupees divided by 11.25 lakh equity shares, 102.22 rupees per share हमारा आ जाएगा मार्केट प्राइस एक शेयर का ऑफ एएफसी लिमिटेड। तो चलिए गेन निकाल लेते हैं to the share holders. AFC limited यानी कि अक्वायरर, बिफोर मर्जर एक शेयर था सौ रुपये का, आफ्टर मर्जर एक शेयर हो गया 102.22 रुपीज़ का, तो गेन हो गया 2.22 रुपीज़ का। आंसर पॉजिटिव आया, यानी after merger minus before merger. तो सिंस मेरा आंसर पॉजिटिव आया, मैं कह सकता हूँ कि मर्जर होने के कारण मेरा एक शेयर सौ रुपये की जगह 102.22 का हो गया, यानी कि 2.22 रुपीज़ का मुझे गेन हो गया। बीसीडी लिमिटेड में क्या होगा? बीसीडी लिमिटेड में एक शेयर होल्डर था जिसके पास चार शेयर्स थे, उससे चार शेयर ले लिए जाएंगे और उसको एक शेयर अक्वायरर कंपनी का दे दिया जाएगा, मतलब कुल उससे अस्सी रुपये ले लिए जाएंगे। आपके पास चार शेयर्स अक्वायर्ड कंपनी के हैं, यानी बीसीडी लिमिटेड के हैं। हमारा exchange ratio one is to four का है, यानी कि आपसे चार शेयर ले लिए जाएंगे और आपको एक शेयर अक्वायरर का दे दिया जाएगा। तो कुल मिला के आपसे कितने रुपए के शेयर ले लिए गए? तो आपसे अस्सी रुपये के शेयर ले लिए गए और आपको कितना मिल गया? आपको मिल गया एक शेयर 102.22 रुपीज़ का, यानी कि 102.22 रुपीज़ का आपको शेयर दे दिया गया और अस्सी रुपये के शेयर्स आपसे ले लिए गए। आपको गेन हो जाएगा 102.22 माइनस एटी रुपीज़, आंसर पॉजिटिव आएगा, 22.22 रुपीज़ पर शेयर का गेन हो जाएगा अक्वायर्ड कंपनी के शेयर होल्डर्स को। तो अक्वायर्ड कंपनी का शेयर होल्डर हूँ मैं अगर, और मेरे पास सिर्फ चार शेयर्स थे, तो चार शेयर अस्सी रुपये के थे, वो मुझसे ले लिया गया, मतलब अस्सी रुपये की चीज़ मुझसे ले ली गई और एक शेयर मुझे दे दिया गया 102.22 का। तो मैं ये कहूँगा कि 102.22 का शेयर मुझे मिल गया और एट्टी रुपीज़ का शेयर्स चले गए, 22.22 का मुझे फ़ायदा हो गया, गेन हो गया। Calculate the gain to the share holders of both the companies If AFC Limited pays rupees twenty two for each share of BCD Limited, यानी कि यहाँ पर ऑल कैश डील हो रही है, जो कि मैंने आपको बताया था कि परचेज कंसिडरेशन कैश के रूप में भी दे दी जा सकती है। तो यहाँ पर ऑल कैश डील हो रही है, यानी कि AFC Limited twenty two rupees for each share of BCD Limited BCD Limited के शेयर होल्डर्स को दे देगा, यानी कि सारे बीसीडी लिमिटेड के शेयर होल्डर को खड़ा कर लेगा और एक शेयर के पीछे बाईस रुपया कैश दे देगा और उनसे shares of BCD Limited ले लेगा। Assuming the PE ratio of AFC Limited does not change after the merger, EPS of AFC Limited is rupees eight and that of BCD Limited is rupees two point five. It is assumed that AFC Limited invest its cash to earn ten percent. तो हमको दिया हुआ है AFC Limited और BCD Limited का EPS rupees eight per share और rupees two point five zero per share. Number of shares हैं टेन लाख शेयर्स और फाइव लाख शेयर्स। तो EF और ESH निकाल सकते हैं हम लोग। EPS multiplied with the number of shares यानी eight rupees per share into ten lakh shares eighty lakh rupees and two point five zero rupees per share into five lakh shares twelve point five lakh rupees. Purchase consideration cash में दिया जाएगा बाईस rupees per share of the BCD Limited multiply by five lakh shares of BCD Limited one crore ten lakh rupees दे दिए जाएंगे in cash to the BCD Limited share holders. तो since one crore ten lakh rupees AFC Limited दे देगी बीसीडी लिमिटेड को, one crore ten lakh rupees वो कहीं और नहीं लगा पाई, मतलब AFC Limited one crore ten lakh कहीं और नहीं लगा पाई और उसे टेन परसेंट इंटरेस्ट नहीं कमा पाई, तो कहीं ना कहीं उनको नोशनल लॉस हो गया of the interest income. Ten percent of one crore ten lakh यानी कि ग्यारह लाख रुपए। तो since one crore ten lakh rupees of AFC Limited इस्तेमाल हो गए यानी कि यूटिलाइज हो गए in purchasing the company, one crore ten lakh rupees जो एएफसी लिमिटेड है वो इन्वेस्ट नहीं कर पाई, और अगर इन्वेस्ट करती तो टेन परसेंट रिटर्न कमाती, तो टेन परसेंट रिटर्न नहीं कमा पाई, तो नोशनल लॉस हो गया ऑन द इंटरेस्ट इनकम ग्यारह लाख रुपए का। EPS of the acquirer after merger मैंने आपको बताया हुआ है कंबाइंड EF और ESH upon combined number of shares in the T table. बस सिंस यहाँ पर हमको notional loss on the interest income का डेटा दिया हुआ है, वो डेटा को हम यूज़ करेंगे और कंबाइंड EF और ESH में से माइनस कर देंगे, तो हमारा नया formula of the EPS of the acquirer after merger हो जाएगा कंबाइंड EF और ESH minus notional loss of the interest income divided by combined number of shares, eighty lakh rupees plus twelve point five zero lakh rupees minus eleven lakh divided by ten lakh shares, यानी कि eight point one five rupees per share आपका हो जाएगा EPS of the acquirer after merger.
अब एमपीएस निकाल लेते हैं अक्वायरर का पोस्ट मर्जर यानी कि after merger, PE of the acquirer after merger multiply by EPS of the acquirer after merger. तो ईपीएस हमने अभी निकाला 8.15 रुपीज़ पर शेयर, और पीई के बारे में क्वेश्चन कहता है that the PE ratio of AFC limited does not change. तो पहले कितना था? पहले था सौ रुपये डिवाइडेड बाय आठ रुपये, ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो टाइम्स पहले था पीई रेशियो, और अभी भी पीई रेशियो वही रहेगा। तो twelve point five into eight point one five, one zero one point eight seven five यानी कि one zero one point eight eight अगर हम राउंड ऑफ कर दें, is your MPS of the acquirer after merger. तो अब कैलकुलेट करेंगे gain to the share holders. तो शेयर होल्डर ऑफ द एक्वायरर यानी कि एफसी लिमिटेड को खड़ा किया गया, उनको बोला गया कि बिफोर मर्जर आपके एक शेयर की वैल्यू सौ रुपये थी और आफ्टर मर्जर आपके एक शेयर की वैल्यू one zero one point eight eight हो गई, आपको गेन हुआ या लॉस हुआ? तो उन्होंने कहा कि उनको गेन हो गया वन पॉइंट एट एट रुपीज़ का, यानी आंसर पॉजिटिव आ गया after merger minus before merger, यानी कि सौ रुपये का शेयर पहले था मर्जर के पहले और one zero one point eight eight का एम पी एस हो गया, यानी कि अक्वायरर कंपनी का जो शेयर है उसका जो एम पी एस है पोस्ट मर्जर वो हो गया one zero one point eight eight, तो गेन हो गया one point eight eight rupees पर शेयर का। लेकिन बीसीडी लिमिटेड की जब हम बात करेंगे यानी अक्वायर्ड कंपनी के शेयर होल्डर्स की बात करेंगे, तो इस केस में जो परचेज कंसिडरेशन दिया गया यानी कि जो पीसी दिया गया वो कैश दिया गया, उनको शेयर्स नहीं दिए गए, तो यहाँ पर हम लोग one zero one point eight eight का बात नहीं करेंगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि परचेज कंसिडरेशन कैश के रूप में दी गई, स्टॉक के रूप में नहीं दी गई। तो सिंस आपने सामने वाले को कैश दे दिया, हम कैश की बात कर लेते हैं। बिफोर मर्जर एक शेयर का प्राइस था बीसीडी लिमिटेड का बीस रुपये और आफ्टर मर्जर उसके बदले में परचेज कंसिडरेशन कैश के रूप में दे दिया गया बाईस रुपये, तो गेन हो गया दो रुपये का, यानी कि बीस रुपये की चीज़ बीसीडी लिमिटेड के शेयर होल्डर से ले ली गई और बाईस रुपये उनको कैश थमा दिया, यानी कि परचेज कंसिडरेशन मैंने दे दिया, तो दो रुपये का उनको गेन हो जाएगा। ठीक है, इसके पहले वाले पॉइंट में यानी कि जब हम लोग सेकंड पॉइंट सॉल्व कर रहे थे, जब हम यहाँ पर गेन टू शेयर होल्डर्स निकाले थे, तो यहाँ पर जो परचेस कंसिडरेशन था वो स्टॉक था, यानी purchase consideration was all stock deal, जहाँ पर चार शेयर के बदले में एक शेयर दे दिया जा रहा था to the BCD limited share holders, तो वहाँ पर उनसे अस्सी रुपये की चीज़ ले ली जा रही थी और one zero two point two two की चीज़ उनको दे दी थी। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर उनसे बीस रुपये की चीज़ यानी बीस रुपये का शेयर हमने ले लिया और बाईस रुपये कैश उनको दे दिया, तो दो रुपये का उनको फ़ायदा हो गया, यानी कि गेन हो गया। इस तरीके से सॉल्व होता है आपका Dividend का क्वेश्चन, जहाँ पर कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का फंडा हमने यूज़ किया, यानी कि D one upon E R minus G का फंडा हमने यूज़ किया। ठीक है।